नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आज हम रिलायंस पावर लिमिटेड के ऊपर बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, रिलायंस पावर लिमिटेड पिछले कुछ दिनों की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे जो रिलायंस पावर है हमें अपर सर्किट की ओर दिखाई दे रहा है और एक दिन में मतलब कल चौदह तारीख को यहाँ पे क्या हुआ, अचानक से हमें अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला लगभग फाइव परसेंट के आसपास, जो कि बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ आ रहा है। तो यहाँ पे आप मान के चल सकते हैं यहाँ पे जो है कि धीरे धीरे हमें बाइंग क्वांटिटी देखने को मिल रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं रिलायंस पावर को लेकर कि यहाँ पे उसका अगला टारगेट क्या हो सकता है, ठीक है, उसके ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का ये वीडियो। अगर आप रिलायंस पावर के ऊपर निवेश करना चाहते हैं या फिर यहाँ पे इसका ऊपर रिसर्च करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में आपको हार्दिक स्वागत है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी हमारे चैनल में नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा इसी तरीके की नॉलेजेबल और एक्सपीरियंस से भरी वीडियोस पाने के लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं वन मंथ की अगर हम बात करें तो वन मंथ में आपको अच्छा खासा रिटर्न बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं 13.69% का यहाँ पे रिटर्न बनाता हुआ दिख, दिखाई दे रहा है और पर शेयर हमें एक रुपये अस्सी पैसे का यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट करता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि बहुत ही ज़्यादा होता है। तो इसका मार्केट कैप आप देख सकते हैं five point zero nine thousand crore का यहाँ पे टोटल मार्केट कैप है। और इधर आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे ओपन हाई और लो कितना है, ठीक है। ओपन कितने में हुआ था, चौदह रुपये पच्चीस पैसे में। हाई कितना गया था, चौदह रुपये नाइन्टी फाइव पैसे में। और लो कितना गया था, चौदह रुपये में। यहाँ पे अगर हम बात करें कि कितने रुपए में यहाँ पे लॉक हुआ है तो यहाँ पे देख सकते हैं जो हाई प्राइस है चौदह रुपये पचानवे पैसे, उसी प्राइस में यहाँ पे जो शेयर को है वो लॉक किया गया है, ठीक है। मतलब बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे इंक्रीज पॉइंट हमें देखने को मिला है। और 52 वीक हाई की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अठारह पॉइंट ट्वेंटी फाइव, मतलब अठारह रुपये पच्चीस पैसे का यहाँ पे 52 वीक हाई बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये अक्टूबर के महीने में हमें दिखाई दिया था। जल्दी ही हम इसको भी क्रॉस करने का टारगेट रखेंगे, लेकिन इसका अभी जो टारगेट है उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। उससे पहले हम थोड़ा बहुत फाइनेंशियल कंडीशन देख लेते हैं क्या है। फाइनेंशियल कंडीशन देखने से पहले यहाँ पे आपको कुछ नज़र डालना पड़ेगा सितंबर का रिजल्ट के ऊपर।
ठीक है, सितंबर के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दिसंबर में जो रिज़ल्ट आने की बात थी अभी तक नहीं आया है, तो जल्द ही आशा करते हैं हमें दिसंबर का रिज़ल्ट भी देखने को मिलेगा। तो रेवेन्यू की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो रिलायंस पावर है थोड़ा बहुत यहाँ पे हमें रेवेन्यू कम जनरेट करता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ पे नीट इनकम भी हमें थोड़ा बहुत कम देखने को मिल रहा है। ओवरऑल बात करें तो यहाँ पे हमें जो सितंबर का महीना है यहाँ पे हमें क्वार्टरली जो रिजल्ट आया था उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हमें बहुत ही ज़्यादा माइनस पॉइंट देखने को मिल रहा है। इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे सितंबर के महीने में अगर आप देखते हैं तो बहुत ही ज़्यादा हमें डाउन सर्किट भी देखने को मिला था, ठीक है। लेकिन अभी जो सिचुएशन है, अभी वन मंथ की अगर हम बात करें तो देखिए सिक्स मंथ की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं धीरे धीरे क्या हुआ है, धीरे धीरे यहाँ पे जो है डाउन आने के बावजूद हमें अपर सर्किट की ओर दिखाई दे रहा है। मतलब यहाँ पे जो दिसंबर का रिजल्ट आने वाला है क्वार्टरली थ्री रिजल्ट, वहाँ पे हमें अच्छा खासा पॉजिटिव की पॉजिटिविटी देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ये सब हो गया और इसके बाद पहले हम बीएसई के जो डेटा है उसके ऊपर एनालाइज कर लेते हैं, ठीक है। बीएसई में जो डेटा है उसके ऊपर एनालाइज करने से पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं बीएसई का क्लोजिंग हाई और यहाँ पे लो कितना है, आप यहाँ पे देख सकते हैं चौदह रुपये ट्वेंटी पैसे यहाँ पे क्या है ओपन है। हाई कितना गया था चौदह नाइन्टी नाइन और यहाँ पे लो कितना गया था चौदह टू। तो यहाँ पे लो हाई आपको दिखाई दे सकता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं रिलायंस पावर का जो यहाँ पे बीएसई का रिजल्ट है उसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे लॉक कितने में हुआ है चौदह रुपये निन्यानवे पैसे। और यहाँ पे टोटल शेयर में देखेंगे तो वहाँ पे आपका कितना था पचानवे पैसे, मतलब यहाँ पे पंद्रह रुपये के आसपास हमें देखने को मिल रहा है जो कि लॉकिंग प्राइस है। और टीटीक्यू की अगर हम बात करें टोटल ट्रेड क्वांटिटी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं one thirty six point six zero lakh का यहाँ पे हमें टोटल ट्रेड क्वांटिटी दिखाई दे रहा है, जो कि हमें अच्छा खासा ट्रेड क्वांटिटी दिखाई देता हुआ नज़र आ रहा है। और टोटल टर्नओवर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वेंटी करोड़ का यहाँ पे टोटल टर्नओवर है। और फुल मार्केट कैप की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइव पॉइंट पाँच हज़ार छियानवे, पाँच हज़ार छियानवे करोड़ का यहाँ पे हमें टोटल मार्केट कैप दिखाई दे रहा है। फेस वैल्यू की अगर आप बात बात करते हैं तो यहाँ पे दस रुपये फेस वैल्यू दिखाई दे रहा है और अभी इसका प्राइस कितना पंद्रह रुपये है, मतलब अच्छा खासा हाई के हाई के ऊपर चल रहा है। और यहाँ पे अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे प्रमोटर्स यहाँ पे आपको ठीक ठाक देखने को मिल रहा है जो कि 25 परसेंट के आसपास है। और यहाँ पे अगर पब्लिक जो है कि यहाँ पे होल्ड करके रखे हैं उसकी परसेंटेज की अगर हम बात करें तो 75 परसेंट का यहाँ पे पब्लिकली होल्ड करके रखा है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। यहाँ पे प्रोमोटर्स थोड़ा और ज़्यादा होता तो मज़ा आ जाता, लेकिन अभी यहाँ पे प्रोमोटर्स को संख्या है वो 25 परसेंट ही हमें देखने को मिल रहा है। तो ये सब ग्राफ को एनालाइज करते हुए हमें जो यहाँ पे टारगेट निकल के आ रहा है उसको अगर हम एनालाइज करते हैं तो यहाँ पे जो टारगेट निकल के आ रहा है जनवरी मंथ के अगर हम बात करें तो यहाँ पे जनवरी मंथ का टारगेट यहाँ पे हमें पंद्रह पॉइंट नाइन्टी प्लस। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जनवरी मंथ का कितना टारगेट निकल के आ रहा है, पंद्रह पॉइंट नाइन्टी रुपये प्लस यहाँ पे जनवरी मंथ का टारगेट निकल के आ रहा है। इसके बाद का टारगेट हम लेंगे, लेकिन यहाँ पे दिसंबर का जो क्वार्टरली थ्री रिजल्ट है वो आ जाने दीजिए, उसके बाद हम अच्छा खासा यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छा खासा टारगेट ले सकते हैं, ठीक है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। और कल की अगर हम बात करें तो कल जब मार्केट ओपन होगा तो एक पॉजिटिविटी के साथ ओपन होगा और कल भी हमें अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट करता हुआ दिखाई देगा। लगभग 50 पैसे के ऊपर यहाँ पे हमें पर शेयर प्रॉफिट जनरेट करता हुआ दिखाई देगा। तो आशा करते हैं आज की इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिला होगा। अगर हेल्प मिला है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही नॉलेजेबल और एक्सपीरियंस वाली वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।